हलो एव्रिवन एंड वेलकम बैक तो यूजी सिनेट मेंटोर गाईज आप सभी के लिए एक प्रॉपर प्लान लेकर के आए हैं जो कि अपकमिंग डेज में आप लोग फॉलो कर सकते हो आप सभी को पता है कि आपको जो एक्जाम को कैंसेल हो चुका है तो ऐसे में काफी सारे एसे हैं जो कि दुखी होंगे डिप्रेशन में चले गए होंगे बट आपको डिप्रेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है दुखी होने की ज़रूरत नहीं है अगर आप प्रॉपर तरीके से स्ट्रेजी बना करके स्ट्रडी करते हो तो कितना भी टाइम आपको दिया जा च कि आपको 15-20 का 1 मेने की टाइम दुबाराँ से दिया जाएगा और आपको एकजाम, दुबारा से re-conduct करवा जाए जाएगा तो अगर आपको एकजाम अच्छा नहीं किया था, तो आप इस examail को डाक कर सकते हो अभी जो recent exam हुआ था, 18 zone को, इसमें paper 1 की जो all 10 units थे, इस सभी 10 की 10 units से question पूछे गए थे, ऐसा नहीं था कि किसी भी unit से question ना पूछा गया हो, इसका मतलब यह है कि आपको सारी unit करनी है, एक big unit आपको छोड़ के नहीं जानी है, सबसे पहले जानी है, second thing कि कुछ questions काफी easy बन ग होते हैं, और कुछ questions tough level के होते हैं, अगर सारी question tough level के हो जाएंगे, तो score करना ही बहुत मुश्किल हो जाएगा, in fact, आपको अपनी cut of cross करना ही मुश्किल हो जाएगा, तो ऐसे मैं इसी वज़े से कुछ questions easy डाले जाते हैं, कुछ medium level के होते हैं, कुछ tough level के होते है, overall जो आपक most important topics के list दूँगा, 42-45 topics के आसपास मैं ज़्यादा topics include नहीं करूँगा, बस वही topic में डालूँगा, जो कि मुझे लगता है कि most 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 important है और जिसके उपर question बन सकते हैं, और in fact बने तया भी जो आपका recently जो आपका exam होता ठादा जो उनको, तो guys मैं इसकी list आपको provide कर दूँगा जल्दी एक another video बना करके, ताकि आप उन topics पे ज़्यादा focus करके, कम time में ज़्यादा score कर सके, आप देखो मैं अपने end पे कुछ चीजा आपके लिए plan कर रहा हूँ, जैसे example की तोर पे mathematical reasoning के अंदर मैं ने देखा downstream, upstream, मतलब नदी के ऊपर जाने में, नदी से नीचे आने में कितनी distance तया करती ही, कोई ना हो, इस तरह के जो question है, यह देखने को मिले इस बार, और पहले भी last, 6 मैने एक साल पहले भी question बने थे, तो यह topic मैं आपको अलग से करवाने का plan कर रहा हूँ, मैं आपको YouTube पर, और जो हमारा paid course है, दोनों के अंदर ही, मैं इस topic को अलग से cover करव होगा, ताकि अगर इस topic के ओपर दुवारा से कोई question बने, तो आप उसका answer easily 100% accuracy के साथ कर पाएं, तो यह वाले topic होगा है, आप upstream, downstream, इसके अलावा, जो train की speed से related question है, यह भी काफिट है, बन जाते है, train की speed से related अभी तो नहीं बना, बट जो 6 मेने पहले exam होता है, उसमें उस होता है, उसमें बताना होता है कि कितने second में एक जो train हो cross कर जाएगी, तो guys इस तरह की question है, train speed से related वो exam में पूछ लिए जाते है, तो mathematical reasoning के अंदर आपको करना है, एक downstream करना है, इसके अलावा percentage से related question करने है, percentage से related काफी सारी question पूछे गएते, fraction से related question पूछे गएते, वो आपक करने हैं, इसके अंदर, mathematical reasoning के अंदर, average, average related question आपकी आप practice कर सकते हैं, कि इस तरह के जो question है, वो बार-बार exam में देखने को मिलते हैं, अब जो जितने भी mathematical reasoning के most important topic है, जिस पर अभी recently exam में पूछे गएते question, उन topics को मैं आपको अपने YouTube चैनल पर ही cover करवा दूँगा, और ये आपको जल्दी ही start करवा दूँगा, तक कि आपकी जो preparation है, वो easily हो जाए, अगर हम बात करें data interpretation की, तो वैसे तो मैंने data interpretation की काभी सरी class से ली वी है, YouTube पर भी करवाई वी है, प्लस हमने paid course में भी करवाई वी है, बट कोई बात निका है, मैं data interpretation के जो questions हैं, जो अभी recently exam में प करवाऊंगा, जो numerical portion है, उस topic को मैं बहुत अच्छे से आपका prepare करवादूगा, क्योंकि जो theoretical part है, मुझे लगता है कि आप उनको पढ़ सकते हो, कर सकते है, जैसे higher education है, तो कौन से community कब बनी, कौन से community की क्या recommendation है, तो इस तरह की topic है आप कर सकते हो, क्योंकि आपको सिर्फ प करवादूगा अच्छे से, तो इस तरह के जो question है, उनकी practice में आपको अच्छे से करवाने वाला हूँ, इसके अलावा research aptitude के अगर आप देखेंगे, तो research aptitude के अंदर, sampling से related question बनते हैं, और अभी बना भी था, random sampling, non random sampling से related question पोच्छा कहता, probability, non probability sampling से related question पोच्छा कहता, तो bibliography करके होता है, तो यहाँ पर जो इस तरह के dot करके, आपके short words giver होते हैं, इनकी meaning बताने तो इनका क्या मतलब है, तो इसकी complete list बना करके, मैं आपको एक बार go through करवा दूँगा, ताकि research aptitude से कर इस तरह कोई question बने, तो आप उस cancer easily कर पाएं, ठेक है, समझ में आ गया, इसके पूछ लेंगे कौन से बीमारी होती है, कौन से बीमारी कौन से हमारे body part में होती है, इस तरह का question बन जाता है, या कौन सी gas जो है, वो किस तरह का pollution करती है हवा में, तो इस तरह के question बन जाते हैं, इसकी मैं आपको practice करवा दूँगा, एक बार go through कर रादा दूँगा, इस तर पूछा नहीं गया था, बट अब मुझे लग रहा कि जो दुबारा exam conduct होगा, तो मुझे लगता है कि इसकी question फोच लिया जाए, क्योंकि higher education के अंदर काफी ज्यादा important topic इसको माना जाता है, और I don't know कि इस बार क्यों नी question पोचा गया इस बार, इस topic के उपर, जबकि हर बार इस topic के उपर question फोचा जाता है, बट चलो कोई बात नहीं, हम इसको एक बार दुबार से go through कर लेंगे, इसके लावा guys, आप देखेंगे logical listening के अंदर, जो आपका Indian logic वाला part है, उसमें न्याए system, एक बार मैं फढ़वा दूँगा, आपको go through करवा दूँगा, न्याए system हो ग इसको भी exam से पहले, जाने से पहले एक बार जरूर देख लेना, इसके अलावा guys, मैंने आपको एक वीडियो बना करके समझाया था, मैं एक बार दिखा जाता हूँ आपको, हाँ, देखो मैं इस वीडियो की बात करना हूँ, एक तो यह वाली वीडियो जिसमें 40 most important MC की जो आप इस वीडियो को भी देख सकते हूँ, जिससे आपका यह वाला जो टॉपिक हो अच्छे से कवर हो जाएगा, सो यह जो चीजें हैं, मैंने आपको यूट्यूब पर करवा रखी हैं, प्लस कुछ चीजें हैं जो कि मैंने नहीं कवर करवा रखी हैं, तो मैं जल्दी अगर आप रिवीजन कर लोगे ना, तो उससे बात बन जाएगे, आपका एक्जाम क्रैक हो जाएगा, और अगर आपके अच्छे माक्स नहीं बन रहेते हैं, फिर तो यह क्या ही कहने हैं, आपको एक सेगंड चांस मिला है, ऐसी पेपर टू है आपका, कोई सभी पेपर करना है, कितना भी टाइम आपको दिया जाए, पन्रा दिन, बेज दिन, एक माइना, देर माइना, बस आपको रिवीजन पर फोकस करना है, एक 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 उनिट की रिवीजन करते जाओ, और आगे बढ़ते जाओ, इससे क्या होगा, आपका जो गोस्ट करेगा, और कितना भी इससे क्या हो, आप उस तरीके से स्टेडी करनी है, और रिवीजन पर फोकस करना है, बिकोज मैं आपको वही अगेन कहूंगा, कि रिवीजन ही आपका एक्जाम करवाएगा, क्योंकि कुछ टॉपिक ऐसे होंगे, जो जिसको कि आप अभी तक आपने सीरियसली नहीं लिया ह होगा, तो आप आपके पास मुँख है कि आप उन टॉपिक्स को सीरियसली लेकर कि इस इस एक्जाम को ट्रैक कर सकते हो, तो यह वीडियो है, आप सभी के लिए इसके लाभा का दिसंबर के लिए अगर आप बैच जोइन करना चाहाँ हो, तो यूजी सने एक्जाम को फरस् करने के लिए प्रेक्टिस करने के लिए पीडियाफ नोट्स होंगे जिनको डाउनलोड करके आप मुल्टिपल टाइम डिवीजन भी कर सकते हो, तो यह आपके पास अच्छा मौका है दिसंबर 24 के लिए अगर आप जल्दी स्टार्ट करेंगे तो आपकी कम्प्लीट से ले आपके अप्डेट एन असिस्टन प्रफेसर जाब अप्डेट आइस मिलते हैं फे नेक्स्ट वीडियो में, तिल दन कीफ वाचिंग यूजी इन एप मैं फो, थैंक यू सो मुच